चुनाव के इर्द गिर्द झूठ बोलने का मामला सुप्रीम कोर्ट की बात को लेकर जब राफेल पर हुआ था तो राहुल गांधी को उस पर रिटर्न अपॉलजी देनी पड़ी थी।
अंजन
और झूठों का सरदार जैसे शब्दों का इस्तेमाल पहले भी आप लोगों ने चौकीदार चोर किया था, बैकफायर किया, लेकिन बावजूद इसके ऐसा क्यों?
देखिए अंजना जी, मैं तो शुरू से कहता आया हूं, बीजेपी मतलब भारत की झूठी पार्टी है। इसकी शुरुआत दो हज़ार चौदह से ही हो गई, जब narendra modi जी ने कहा कि पंद्रह लाख रुपए हर किसी के अकाउंट में आएंगे, या फिर उन्होंने कहा कि दो करोड़ नौकरियां जो है वो हम हर एक साल में नौजवानों के लिए देंगे। तो ये क्या सच हुई है? ये बात बता दें बीजेपी के प्रवक्ता, तो फिर इसको झूठ ना कहा जाए तो और क्या कहा जाए। पिछले गुजरात चुनाव के अंदर सी प्लेन लेकर के आए थे narendra modi जी, अहमदाबाद में वहां पर सी प्लेन से उतरे थे और फिर चढ़े भी थे वहीं से। तो इन्होंने कहा था कि यहां से सी प्लेन चलेगा, क्या हुआ सी प्लेन का? यानी इस तरह की नौटंकी जो है उसको कहीं ना कहीं जनता के बीच में एक्सपोज करना पड़ेगा। और ये मात्र ये तो मैंने तीन उदाहरण दिए हैं, ऐसे पचासों उदाहरण हम दे सकते हैं, हर राज्य के बारे में दे सकते हैं, चाहे वो बिहार है या उत्तर प्रदेश। क्या क्या चुनाव के समय में जाकर के वादे करते हैं। बिहार में जाकर के कह दिया कि हम इतने लाख करोड़ का पैकेज देंगे, कहां गया वो पैकेज? या विशेष राज्य का दर्जा देंगे, कहां गया वो राज्य का दर्जा? आंध्र प्रदेश में इसी तरह से कुछ कहा, तेलंगाना में कहा, जम्मू कश्मीर में जाकर के इतने बड़े पैकेज की बात करते हैं।
अब बिहार में तो अब आपकी सरकार है।
और नहीं तो मैं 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 वही तो कह रहा हूं, केंद्र सरकार से मांग कर रहे हैं ना कि भाई जो आपने वादे किए थे वो वादों को पूरा करिए, आप राज्य सरकार को मदद करिए वहां पर, मात्र झूठ बोल करके निकल जाना।
हम्म, ठीक
इसीलिए बीजेपी जो है वो भारत की झूठी पार्टी, भारत की जुमला पार्टी है। जुमलों की चोट से ये वोट लेना चाहते हैं, जो गुजरात की जनता इस बार नहीं देगी।
ठीक है,
ये बड़ी बातें करते हैं, पिछली बार की बात इनको याद दिलाऊं, अमित शाह से लेकर के narendra modi सब कहते थे अब की बार डेढ़ सौ पार, लेकिन कहां रह गए?
जुमलों की चोट से वोट लेने की कोशिश करते हैं। ठीक है
निन्यानवे में रह गए। डेढ़ सौ पार पिछली बार बोला था आपने।
ठीक है, मैं इस पर जवाब लूंगी, लेकिन उससे पहले पीयूष जी एक कमेंट आपसे लेना चाहती हूँ। आपने कुछ काम गिनाने को कहा था, उन्होंने जो बैंक खाते लोगों के खुले हैं वहां से लेकर जल और नल का कनेक्शन लोगों के घरों तक पहुंचने से रोजगार के मुद्दे, तमाम मुद्दों पर जवाब दिया। ये वो काम गिना रहे हैं, अब आपकी क्या प्रतिक्रिया है उस पर?
मेरी बहुत ही सिंपल सी प्रतिक्रिया है कि इन्हीं मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ लीजिए। हमारे भाटिया जी तो चलिए, अब मैं राजनीतिक विश्लेषक हूं, पर आपकी शिक्षा और चिकित्सा की नीतियों का समर्थक हूं, तो उससे उन्हें कष्ट हुआ। कोई बात नहीं, कष्ट तो होना ही चाहिए, क्योंकि आपको लग रहा था कि जो गाड़ी पंचर हो गई है वो तो बहुत बढ़िया तरीके से दौड़ रही है। अब रही बात उसकी कि भाई जो बात हम लोग कर रहे हैं कि जो जैसा इन्होंने काम गिना है उसको लेकर चुनाव लड़ लीजिए। बारह मिनट का मोनोलॉग था इनका करीब करीब।
तो पीयूष जी, पीयूष जी,
मेरा सिर्फ इतना सा कहना है अंजना जी, मेरी बात बस तो थोड़ी सी देर में कंप्लीट हो जाएगी।
मिस्टर पीयूष, मिस्टर पीयूष, मिस्टर पीयूष, एक काउंटर क्वेश्चन है।
जी
आपने कहा कि फिर मुद्दा इन्हीं मुद्दों पर चुनाव लड़ लीजिए।
जी
वैसे ही आम आदमी पार्टी भी दिल्ली मॉडल लेके आई है, लेकिन उस पर कहां टिकी?
जी
वो तो आ गए नोट पर गणेश जी और लक्ष्मी जी की फोटो लगाने के मुद्दे को लेकर।
जी बिल्कुल, देख लीजिए,
क्यों आ गए? नोट पर गणेश जी और लक्ष्मी जी की फोटो लगनी चाहिए, ये ज्ञान गुजरात में ही आकर आया।
देखिए आप केजरीवाल जी, मेरा ये कहना है मेरा ये कहना है कि भाई आप किसी भी चीज में यदि जाते हैं, कोई भी काम करने जाते हैं तो आप प्रार्थना करके जाते हैं, इसलिए उस समय की बात की गई थी। पर लेने के बाद जो आम आदमी पार्टी का केजरीवाल का गारंटी कार्ड देख लेंगे, उसमें क्या लिखा है? उसमें यही लिखा है कि सरकारी स्कूलों, जस्टिफिकेशन की बात ही नहीं है मैडम, सीधी सी बात है।
अच्छा, आप उसको जस्टिफाई कर।
मैं आपको बहुत क्लियर बता रहा हूं कि आम आदमी पार्टी के कौन मुद्दे क्या हैं। आम आदमी पार्टी के मुद्दे हैं स्कूली शिक्षा व्यवस्था को पूरी तरीके से आमूलचूल तरीके से बदल के विश्व स्तरीय बनाना। दूसरा, प्राइमरी हेल्थ केयर मॉडल जो है आम आदमी पार्टी का मोहल्ला क्लिनिक मॉडल, उसको स्थापित करना, जिससे यदि कोई बीमार पड़े तो उसकी सहज और सुलभ चिकित्सा व्यवस्था की व्यवस्था की जा सके। तीसरा है तीन सौ यूनिट बिजली फ्री देना, जिससे कि जो बेरोजगारी और महंगाई से त्रस्त जनता है उसकी जेब में कुछ पैसा बचाया जा सके। दस लाख करोड़ रुपए का कर्जा माफ नहीं करना है अपने बड़े उद्योगपति मित्रों का, पर जो गरीब जनता है उसकी जेब में थोड़ा सा सहयोग राशि देना है, क्योंकि भारत की जो संविधान की परिकल्पना है वो एक वेलफेयर स्टेट की परिकल्पना है।
हम्म,
तो इन्हीं बातों पे तो चुनाव लड़ रही है आम आदमी पार्टी लगातार।
ठीक ठीक है।
भाई आप दस हजार करोड़ का इलीगल माफिया का।
अब गौरव जी, आप दोनों की बातों का जवाब दे दीजिए। ठीक है गौरव जी, दोनों की बातों का जवाब। उन्होंने कहा है जुमलों की चोट से आप वोट लेते हैं।
धन्यवाद अंजना जी। देखिए मैं बताता हूं जुमले क्या होते हैं। और यहां पे कांग्रेस के प्रवक्ता ने नौटंकी शब्द का इस्तेमाल किया, सारे दर्शकों ने सुना, इसलिए जब मैं नौटंकी शब्द का इस्तेमाल करूंगा तो बुरा नहीं मानेंगे।
हम्म,
उन्नीस सौ उनहत्तर में नौटंकी करी इंदिरा गांधी ने, कहा गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ। इंदिरा गांधी हट गई, राजीव गांधी हट गए, कांग्रेस की सरकार हट गई, राहुल गांधी भी हट गए अध्यक्ष पद से।
जिक्र करके वोट मत लीजिए और आप खुद पिछले दौर में जा रहे हैं।
गरीबी हटाई किसने? narendra modi जी ने। अब मैं बीच में किसी के नहीं बोला था, प्लीज अंजना जी, मैं
<laughs>
टाइम कम है,
समझता हूं मर्यादा
नहीं नहीं नहीं,
प्लीज उनको पूरा करने दीजिए सापरा
बनी रहे,
मैं मैं खाली इतना
साहब।
अच्छा यही लगेगा।
याद दिला रहा हूं कि जब
चौरासी
हाँ हाँ
अंजना जी आप आपने भी मुझे याद दिलाया था कि आप पिछले दौर की बातें करके वोट नहीं ले सकते।
नहीं, क्यों ऐसा क्यों बताइए, बीच में क्यों बोलने दे रही है आप?
अब ये पिछले दौर की बातें कर रहे हैं।
चलिए अंजना जी, आप ही का मंच है।
हाँ ठीक है, आज के दौर में आइए गुजरात में गौरव जी, जल्दी से जल्दी से गौरव जी, टाइम कम है।
हाँ हाँ, आइए आइए, नए नए दौर में नए दौर में लिखेंगे नई कहानी।
गुजरात में आइए।
आइए अंजना जी, बायपोल हुए अभी सात जगह पे विधानसभा के, आपको मालूम है हमारी तीन सीटें थी, हम जीते चार, एक बढ़ गई। कांग्रेस पार्टी की दो सीटें थी। नए दौर में नई बात नई कहानी की बात करते हैं। सीटें कितनी हो गई? अंडा। दोनों जो जीते हुए थे वो भी हार गए। ये नए दौर की नई कहानी। दूसरी बात,